हाय दोस्तों, आपके लिए एक अनदर वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आता हूँ कि निफ्टी और बैंक निफ्टी का व्यू जो कि कल का ट्रेडिंग सेशन रहेगा WEDNESDAY का 23 SEPTEMBER के लिए। तो किस तरह से अपन कल के ट्रेडिंग सेशन में कहाँ पे एंट्री या एग्जिट ले सकते हैं, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। जो कि निफ्टी ने जो क्लोजिंग दी 11,153 पे एक अच्छा खासा निफ्टी ने क्लोजिंग दिया। जैसे कि देख सकते हैं 96 पॉइंट डाउन की तरफ निफ्टी ने क्लोजिंग दिया। तो एक दो दिन से देख सकते हैं अच्छा खासा बिकवाली का प्रेशर देखने को मिल रहा है NIFTY BANKNIFTY में। तो अच्छा खासा डाउन ट्रेंड चल रहा है। तो इसी डाउन ट्रेंड में कहाँ तक कंटिन्यू हो सकता है, कहाँ तक जा सकता है, इस वीडियो में देखेंगे। और ये भी देखेंगे कहाँ पे अगर सेलिंग के लिए मौका करना है तो कहाँ किस कहाँ पे मौका मिल सकता है, कहाँ पे अपन सेलिंग कर सकते हैं और कहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो चलिए पहले ऑप्शन चेन एनालिसिस के हिसाब से देखते हैं कि कहाँ पे कॉल राइटर और पुट राइटर सबसे ज़्यादा है। तो निफ्टी का ऑप्शन चेन एनालिसिस लगा रहा हूँ मैं, जो कि 24 SEPTEMBER का मंथली ऑप्शन चेन एनालिसिस है। और यहाँ पे देख सकते हैं 11,150 के यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिला। तो ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस देखें तो 11,200 का, जब भी 11,200 का रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा तो एक अच्छा खासा मूव जो कि 250 की लेवल तक देखने को मिल सकता है। लेकिन 250 के अबाउट जाने का है निफ्टी को तो 11,300 के अबाउ क्लोजिंग देना पड़ेगा, जो कि अभी पॉसिबल नहीं, क्योंकि 11,300 के लेवल पे सबसे सबसे ज़्यादा ओ इंटरेस्ट और चेंज इन ओ भी देखने को मिल रहा है, जो कि 11,200 के लेवल पे। तो एक ऊपर की तरफ वन 11,200 का एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। और नीचे की तरफ देखें तो पुट राइटर सबसे ज़्यादा कहाँ खड़े हुए यहाँ पे देखने का देखने को तो 11,100 का लेवल है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा पुट राइटर्स देखने को खड़े देख रहे हैं। उसके नीचे देखें तो 11,000 के लेवल पे, और 11,000 का लेवल जब भी ब्रेक करेगा तो एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिल सकता है मार्केट में, क्योंकि नीचे की तरफ जो पुट राइटर्स है वो सबसे ज़्यादा कम है और ऊपर की तरफ कॉल राइटर सबसे ज़्यादा है। तो नीचे की तरफ जो सपोर्ट है वो वीक हो चुके जा रही है, तो एक अच्छा खासा सेल ऑफ इन कुछ ही दिनों में देखने को मिल सकता है, क्योंकि नीचे की तरफ पुट राइटर्स बहुत कम देखने को मिल रहे हैं। जब भी eleven thousand, 11,150 के नीचे चला जाएगा तो एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिलता है, लेकिन जब तक 11,050 के लेवल के नीचे नहीं जाता तो अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को नहीं मिल सकता। तो एक वन, 11,050 और 150 का जो लेवल है तो वहाँ पे एक ट्रेड मत इनिशिएट कीजिए। जब भी सेलिंग पैनिक सेलिंग मिलेगा उसके नीचे, तभी आप वहाँ से सेलिंग के लिए मौका ढूंढ सकते हैं। तो चलिए निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं और निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट पैटर्न यहाँ यहाँ पे लगा। तो यहाँ पे एक ऊपर की तरफ जो रेजिस्टेंस लाइन निकल कर आई है, तो कौन सी रेजिस्टेंस लाइन निकल कर मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे 11,400 का, जहाँ से जब भी 11,400 ब्रेक हो तो अच्छा खासा सेल ऑफ आया। और नीचे की तरफ जो यहाँ पे एक सपोर्ट लिया था पिछली बार, तो ये जो लेवल देख सकते हैं 11,200 का, जो भी आपको बताया 11,200 का यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ आ सकता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो लेवल है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे एक बार आपको हॉरिजॉन्टल लाइन लगा 1050, तो यहाँ पे ये वाला लेवल, तो यहाँ वाला, तो यहाँ पे मैं इसको डार्क कर देता हूँ और मेरा आ, मतलब ये लेवल फिट होता है मेरे चार्ट में तो कि फिर से देख सकते हैं यहाँ से। यहाँ से जो सेल ऑफ आया था एक बार देख सकते हो, यहाँ से जो सेल ऑफ आया था जब भी इसके नीचे चला जाएगा सस्टेन करेगा तभी एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिल सकता है। तब तक नहीं, जब मार्केट में वीकनेस कब आएगी, जब इलेवन थाउजेंड फिफ्टी के नीचे चला जाएगा निफ्टी तो अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिल सकता है। तो ये जो लेवल है ये इंपॉर्टेंट है अपने के लिए और इसको सेल करना। लेकिन अगर अपन को यहाँ पे सपोर्ट देखने का है तो सपोर्ट के लिए देख सकते हैं ये जो जोन है तो ये एक जोन सपोर्ट के लिए यहाँ से एक बाउंस बैक, एक इसी रेंज में बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। लेकिन एक अच्छा खासा स्ट्रांगली बाउंस बैक चाहिए तो 11,300 के लेवल पे यहाँ पे क्लोजिंग देखने, जो कि अभी पॉसिबल नहीं। तो सेल ऑन राइज मार्केट है, जब भी ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस देखता है तो नीचे की तरफ अपन सेलिंग के लिए मौका ढूंढ सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया कौन सी रेंज है, किस तरह से अपन ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए बैंक निफ्टी का हाल देखते हैं, बैंक निफ्टी किस तरह से ट्रेड कर रहा है। तो बैंक निफ्टी जो क्लोजिंग दे तो twenty one thousand one hundred thirty nine पे। चलो ऑप्शन चेन एनालिसिस के हिसाब से देखते हैं कि बैंक निफ्टी का कॉल राइटर्स कहाँ खड़े और पुट राइटर्स सबसे ज़्यादा कहाँ खड़े देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे 24 सितंबर का ऑप्शन चेन एनालिसिस लगा जो कि मंथली का है। नीचे की तरफ चलते हैं 21,100, तो 21,100 के लेवल पे यहाँ पे बैंक निफ्टी क्लोजिंग दे। तो ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस देखे तो 21,500 का रेजिस्टेंस है। जब भी 21,500 के अबव यहाँ पे सस्टेन करेगा तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉल राइटर्स तो इन्हों को पोजीशन अनवाइंडिंग करनी है तो 21,500 के अबव को यहाँ पे सस्टेन करना पड़ेगा, तभी एक अच्छा खासा रैली देखने को मिल सकता है। जैसे कि देख सकते हैं मॉर्निंग में यहाँ पे वन मिनट के कैंडलस्टिक पे देख सकते हैं तो वहाँ उस 480 460 के लेवल तक बैंक निफ्टी गया था, लेकिन वहाँ पे उसने ब्रेक नहीं किया तो वहाँ से एक अच्छा खासा सेलिंग देखने को मिला। तो यहाँ पे जो ऑपरेटर्स लोग हैं, जो लोगों ने सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग की है तो उनका स्टॉप लॉस इसके ऊपर रहेंगे। तो जब इनके स्टॉप लॉस उड़ जाएंगे तभी एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ मूवमेंट देखने को मिल सकता है। लेकिन नीचे की तरफ अगर पुट राइटिंग में देखें तो सबसे ज़्यादा लेवल देखने को मिलता है 21,000। जब भी 21,000 के नीचे जाएंगे और ये जो, जो पुट राइटर्स वगैरह हो गए, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे put writers one lakh ninety thousand, इनकी पोजीशन कब अनवाइंडिंग होगी जब 20,900 के यहाँ पे ट्रेड करेगा, मतलब 20,900 के लेवल पे ट्रेड करेगा तो अच्छा खासा पैनिक सेलिंग आ सकता है, जो कि उसको लेके जा सकता है, जो कि 20,700 एंड 600 के लेवल तक देखने को मिल सकता है। तो एक अच्छा खासा देखें कि जब भी 20,900 के यहाँ पे ट्रेड करता है और वीकली कोई आप लोग को बेयरिश साइन मिलता है तो भी आप ट्रेड के लिए फ्रेश के लिए, अगर अदरवाइज यहाँ पे अगर 21,300 400 के लेवल तक जाता है तो वह बेयरिश साइन ढूंढे, रेजिस्टेंस ढूंढे और वहाँ से एक अच्छा खासा मार्केट में पुट लेके आप अच्छा खासा कमा सकते हैं। लेकिन जो 21,200 एंड 250 का जो लेवल है वहाँ पे बायर्स का प्रेशर रहता है, जो कि आपको मैं चार्ट पे दिखाता हूँ। तो चलिए देखते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पे जाते हैं। तो बैंक निफ्टी 15 मिनट का चार्ट और यहाँ पे देख सकते हैं जो कि मैंने आपको बताया कि जो कि 21,250 का लेवल, तो कौन सा लेवल है, तो ये वाला लेवल है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट होते हैं, यहाँ से पुश किया, यहाँ से पुश किया, लेकिन जब यहाँ पे उसका उनके स्टॉप लॉस हिट हुए तो अच्छा खासा नीचे की तरफ मार्केट आया। तो जो आज का लो है आज के लो के यहाँ पे सस्टेन कर देता है, इसके नीचे आता है तो एक अच्छा खासा शार्प फॉल देखने को मिल सकता है बैंक निफ्टी में। तो एक देखिए कि इसके नीचे अपन शॉर्ट कर सकते हैं जो कि लेवल मैंने आपको बताया। लेकिन जब भी 300, 400 यहाँ पे रेजिस्टेंस लेता है, यहाँ पे कोई बेयरिश साइन देखने को मिलता है तो यहाँ से आप सेलिंग के लिए ढूंढ सकते हैं। क्योंकि जब ये 500 के ऊपर जाना चालू करेगा, जो कॉल राइटर्स है उनको अगर लॉस चालू हो जाएगा तो भी अपन पोजीशन अनवाइंडिंग देखने को मिल सकती है उनके, और यहाँ से एक अच्छा खासा एक ऊपर की तरफ ट्रेंड देखने को मिल सकता है। तो ऊपर की तरफ जाना है तो 21,500 के अबव हुई, और जैसे भी नीचे की तरफ मार्केट वीक देखने का तो रेजिस्टेंस को देखिए, और रेजिस्टेंस को देखने के बाद वहाँ से सेल ऑफ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने 15 मिनट चार्ट पे कहा, तो यहाँ पे आप 5 मिनट चार्ट पे चल के देखते हैं। तो यहाँ पे ये जो ड्राइंग से रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मॉर्निंग में क्या हुआ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे तो कितनी बार टेस्ट किया, तो यहाँ पे एक बार टेस्ट किया 500 का लेवल, यहाँ पे यहाँ पे डबल टॉप लगाया, इस टॉप के यहाँ सस्टेन नहीं किया और एक अच्छा खासा पैनिक सेलिंग आया, फिर से वहाँ जाने की कोशिश की उन्होंने और यहाँ से एक पैनिक सेलिंग आया। तो एक रेजिस्टेंस है, इसके अबव जब भी वो होल्ड कर दे तो एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ मोमेंटम, अदरवाइज नीचे की तरफ यहाँ से एक रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ अपन सेल ऑफ कर सकते हैं। और ये जो एक लेवल है तो एक लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इसके नीचे जाता है तो भी अपन एक सेल ऑफ के लिए रह सकते हैं। लेकिन जो 21,000 का साइकोलॉजी लेवल है तो इसको देखना पड़ेगा, जब इसके नीचे जाता है और इसके नीचे जब सस्टेन करना चालू करता है तभी अपन फ्रेश सेलिंग कर सकते हैं। तो चलिए आपके लिए मैंने लेवल बताया NIFTY BANKNIFTY के लिए कल से लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा, किस तरह से अपन ट्रेड कर सकते हैं इस वीडियो में देखा। तो चलिए चलिए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इस तरह की और वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँ। अगर आपने मेरे Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाके मेरे Telegram channel ज्वाइन कीजिए ताकि आपको और हेल्प होगी कि इंट्राडे में किस तरह से मैं चार्ट वहाँ पे पोस्ट कर देता हूँ। चलिए thank you.